कैसे हो दोस्तों? उम्मीद करता हूँ सब बहुत अच्छे होंगे और तैयारी में एकदम लग चुके होंगे। अक्टूबर आ चुके हैं। देखो, कहने को तो अभी काफ़ी टाइम पड़ा है, है ना? अगर मैं वैसे बोलूँ चलो यार टाइम पड़ा कर लेना तैयारी, बट ये ना गलत है, क्योंकि आप देख रहे हो अब 2019 के हम दो पार्ट कर चुके हैं, ठीक है, और आज तीसरा पार्ट है। आज के अच्छे लेवल के क्वेश्चन मैं पहले ही बता दूं, आज के क्वेश्चन अच्छे लेवल के हैं। मतलब अगर मैं बात करूँ ना चेंज ऑफ ट्रेंड, वो 2019 से ही शुरू हुआ था। Because इसके पहले क्या हो रहा था मेरे पास, इसके पहले ना क्वांट के 25-28 क्वेश्चन आया करते थे, प्लस इसके बाद 35-38 हो गए सीधा ये, ठीक है, और अभी तक चल रहा है ट्रेंड। बट अगर मैं बेसिकली बात करूं लेवल ऑफ क्वेश्चन, हाँ मैं मानता हूं आप सबकी बात से एग्री हूं कि भाई 2023 में ज़्यादा लेवल था थोड़ा सा, बट ऐसा भी अनमैचेबल लेवल भी नहीं था, क्योंकि बच्चे करके गए हैं। जो जो एक होशियार बच्चा था ना, जो क्लेवर स्टूडेंट था, उसने चूज किया उसने चूज किया कि भाई किस तरह से एग्जाम को क्रैक करना है, कि इस सिचुएशन में मुझे कैसे पॉजिटिव रहना है। बेसिकली एक एग्जाम में पॉजिटिव रहना बहुत ज़रूरी है, because अगर पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड नहीं आएगा तब एग्जाम में दिक्कत है। Because जब दो से तीन क्वेश्चन ना आपके, जब दो से तीन आपके क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो रहे तो अंदर से एक आवाज़ आती है यार पेपर मुश्किल है, बस वो आवाज़ को दबा दो, नहीं मुश्किल है कर लेंगे कोई बात नहीं, दो नहीं तीन नहीं ज़्यादा हो जाएगी, क्लियर है। और थोड़ा सा पॉजिटिव रहना बहुत ज़रूरी है, क्लियर। अब प्रैक्टिस कैसे करेंगे क्वेश्चन, इसीलिए abhimanu IAS ने एक अर्ली सीसेट बैच लॉन्च कर दिया गया है, ठीक है, जिसकी कोर्स डिटेल आपकी स्क्रीन पे है, ठीक है। टाइमिंग्स है बेटा इसकी साढ़े तीन से लेके साढ़े चार, बट ये चलता है पाँच बजे तक, ये चलता है आपका पाँच बजे तक। अब इसमें क्या है एक्स्ट्रा क्या है, देखो फोर डेज अ वीक है, कम से कम इतना तो चल ही रहा है आपके पास, ठीक है। टोटल लेक्चर एक सौ अस्सी प्लस है, टोटल वन एट्टी प्लस लेक्चर्स हैं इसमें। देखो अगर मैं बात करूं नाइन्टी लेक्चर कौन से, पचास इसमें क्वांट के हैं, पच्चीस लॉजिकल के हैं, पंद्रह इसमें इंग्लिश के लेक्चर हैं, क्लियर, पंद्रह इसमें इंग्लिश के हैं। अब ये नब्बे लेक्चर कौन से हैं, ये वो हैं जो आपको आप कहोगे ऑनलाइन और या ऑफलाइन मिल रहे हैं। मतलब ये बैच ऑनलाइन प्लस ऑफलाइन दोनों डेडिकेटेड बैच है ये। या तो घर बैठ के कोई बच्चा दूर है तो वो घर बैठ के देख सकता है कि रिकॉर्डेड वीडियोस भी मिलेंगी, कि बाई चांस आप नहीं लगा पाए तो आपको वीडियो रिकॉर्ड भी मिल सकती है इसमें। क्लियर? फायदा इसका ये है। नेक्स्ट आपके प्रीवियस ईयर लेक्चर्स, पिछले साल के भाई पंद्रह लेक्चर अपने पास। एमसीक्यू प्रैक्टिस सेशन कितने अपने पास? पचास प्लस। लाइव मेंटरशिप सेशन कितने अपने पास? तीस प्लस। तो टोटल वन एट्टी प्लस लेक्चर आपके बन गए हैं। क्लियर? तो इनको कैसे अवेल करेंगे, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अब दो तीन चीजें और हैं, कोई डाउट हो तो देखो nine five one triple seven one six five one पे आप व्हाट्सएप भी कर सकते हैं और आप कॉल भी कर सकते हैं, मेरे से डायरेक्ट बात होगी आपकी। क्लियर? अब देखो जो आपका लाइव लेक्चर है ना, जो डेली आपका लाइव लेक्चर है वो कैसे शेड्यूल होता है। सबसे पहली बात आपके पास वीकली शेड्यूल आएगा, ठीक है। आपके पास क्या आएगा? वीकली शेड्यूल आएगा। अब इस वीकली शेड्यूल में क्या है, आपके पास लाइव लेक्चर आपको पता चलेंगे भैया कि किस किस दिन मेरा कौन कौन सा टॉपिक है। क्लियर? अब वो पता चल गया। अब उसमें क्या है, लाइव लेक्चर के अंदर आपको क्या मिलेगा? सबसे पहले क्लास पीडीएफ। क्लास पीडीएफ कौन सी, जो क्वेश्चन मैंने आज करवाने हैं वो आपको पीडीएफ के तौर पे ऑलरेडी पोर्टल पे अपलोडेड मिलेगी। नंबर टू पे क्या बेटा, रिसोर्सेज। अब रिसोर्सेज क्या है, रिसोर्सेज चैप्टर का वो भाग या वो पार्ट होता है जिसके अंदर कुछ फॉर्मूले, कुछ थ्योरी या कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन होती है जो इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए या उस पर्टिकुलर चैप्टर के लिए। ठीक है, तो नंबर तीन पे प्रैक्टिस शीट। नंबर तीन में क्या है मेरी प्रैक्टिस शीट, मतलब एक मुझे प्रैक्टिस शीट मिल रही है पर क्लास में, हर क्लास में, जिसके अंदर आपके पास दस से बीस क्वेश्चन होंगे जो इस जो हमने टॉपिक किया, जैसे मैंने टाइम एंड वर्क किया या मैंने पाइप एंड सिस्टम किया, जो भी मैंने पर्टिकुलर टॉपिक किया वो उसके क्वेश्चन उस प्रैक्टिस शीट में होंगे। और जो ये साढ़े चार से पाँच बजे का समय है, इस समय हम उस प्रैक्टिस शीट को एंजॉय करेंगे या कहोगे उसको हम करेंगे। एंजॉय का मतलब क्यों है, क्योंकि वो हो जाते हैं मैक्सिमम क्वेश्चन, क्योंकि अगर दो है तो वहां पे कहीं पे चार मिलेगा, पांच मिलेगा, इससे ज्यादा क्या डिफरेंस है, सिर्फ आपके पास डेटा चेंज होता है, कॉन्सेप्ट वही होता है जो हमने क्लास में किए हैं। क्लियर? तो ये बहुत ईजी हो जाता है बच्चों के लिए। क्लियर? और इसी के अंदर साथ में मैं आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी कवर करवा रहा हूँ। क्लियर है? ये तो करवा ही रहा हूँ, लेक्चर में भी मिलते हैं आपको बहुत सारे देखने को। क्लियर? तो छोटी छोटी चीजें हैं, इनको देखिए और करिए, बहुत मजा आने वाला आपको। क्लियर? तो it's all about this. Next है बेटा मेरे पास, हमारे पास एक व्हाट्सएप ग्रुप है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप उसको भी ज्वाइन कीजिए। क्लियर? <clears throat> चलिए आज हम कर रहे हैं दो हज़ार उन्नीस का पेपर और उसका थर्ड पार्ट है।
A and B are two heavy steel blocks. If B is placed on the top of A, the weight increase by 60%. How much weight will reduce with respect to total weight of A and B if B is removed from top of A? देखो भाई ये मेरे को कह रहा है कि A और B ना तो टॉप है, A है और ये B है। मुझे नहीं पता अभी इनका वेट क्या है, क्योंकि मुझे नहीं भी दिया हो तो चलेगा, बिकॉज क्वेश्चन में आंसर परसेंटेज में दिया है, तो उनका एक्चुअल वेट हो चाहे ना हो, बस अगर परसेंटेज है तो अपना काम चल जाना भाई। क्लियर। उसने क्या किया, उसने ए के ऊपर बी को रख दिया, ए था, इससे क्या हुआ, इससे क्या हो गया, सिक्सटी परसेंट बढ़ गया weight. A and B are two heavy steel blocks, B is placed on top of A, the weight increase by sixty percent, how much weight will reduce. देखो इसका मतलब ए है, अब वेट किसका बढ़ा होगा, डेफिनेटली ए प्लस बी हो गया ये। अब अगर बी के बी को मैंने प्लेस कर दिया ए के ऊपर, तो मैं क्या कहूंगा भाई, ये ए और बी इकट्ठे हो गए, इजंट इट? यस। अब सिक्सटी परसेंट का मतलब समझो जरा, सिक्सटी का मतलब सिक्सटी बाई हंड्रेड यानी तीन बटे पाँच। इसका मतलब अगर मेरे पास ए पाँच था तो ये कितना हो गया, पाँच और तीन आठ। इसका मतलब यही हुआ। इसका मतलब ए अगर पाँच था तो बी कितना हो गया, तीन, तीन हो गया। अब वो ये क्या कह रहा है, how much weight will reduce with respect to total weight of A and B if B is removed from the top. अगर बी को मैं रिमूव करता हूं, बी कितना है मेरा भाई, तीन वेट कम हो गया, टोटल कितना है ए और बी का आठ इंटू हंड्रेड परसेंट, तो थ्री बाई एट कितना होता है मेरा, option number D thirty seven point five percent. Very interesting question, बहुत अच्छा क्वेश्चन था, clear. That was very interesting question, काफी कुछ लॉजिकली समझाना पड़ा मुझे उस क्वेश्चन के लिए, और ये था दो हज़ार उन्नीस का क्वेश्चन। चलिए भाई चलो, X Y and Z are three contestants in a race of thousand meter. Assume that all run with different uniform speeds. X give Y a start of forty meter. यानी X ने Y को स्टार्ट दिया फोर्टी मीटर का। अ, अगर X भाग रहा है थाउजेंड तो Y कितना भागेगा, नौ सौ साठ। Clear. And X gives Z a start of sixty four meter, और Z कितना भागेगा भाई, अगर चौसठ मीटर तो नौ सौ छत्तीस मीटर। ये बताइए, क्लियर। अब वो क्या कह रहे हैं, if Y and Z were to compare in a race of thousand meter, how many meter, uh, start will Y give Z? अब देखो अगर नाइन सिक्सटी की बात करूं, इसकी वैल्यू कितनी है थाउजेंड, एक की वैल्यू कितनी आएगी थाउजेंड बाय नाइन सिक्सटी। इसका मतलब मुझे y की कंपैरिजन x से z से करनी है तो उसी को थाउजेंड बनाओ, तो मुझे किसकी वैल्यू चाहिए नौ सौ छत्तीस की, into of nine thirty six. Clear? तो प्लीज़ इसको करिए ज़रा। देखो जीरो से जीरो, चार से काटेंगे चौबीस, और ये कितने में गया पच्चीस। कटिंग करो इसकी, कितने में जाएगा फिर देखते हैं जल्दी से, देखो इसको। हाँ जी कितना आया देखो, ये कितने टाइम जाएगा, आ, देखो चार पे जाएगा नहीं, चौबीस नौ तीन सेवेंटी टू हो गया। वैसे देखो इसको ऐसे लिखो नौ सौ साठ माइनस ऑफ क्या चौबीस लिखूँ इसे मैं, क्योंकि छत्तीस चार चालीस पचास साठ और डिवाइडेड बाय चौबीस, ये कितने में गया चालीस पे गया, तो आंसर कितना आ गया थर्टी नाइन आ गया। तो thirty nine into twenty five, तो thirty nine into of twenty five क्या नाइन सेवेंटी फाइव आया बिल्कुल। ये अगर अब इसको थाउजेंड भागना था तो ये कितना भागेगा नाइन सेवेंटी फाइव, तो answer is option number B twenty five. Clear? तो ये इंटरेस्टिंग क्वेश्चन और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, प्लीज प्लीज इन वीडियोस को लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बिकॉज अब वो समय आ चुका है कि आप लोग आत्ममंथन करें, आप लोग सोचें कि क्या आप इतनी लापरवाही करने के हक में हो या ऑलरेडी आप कर रहे हो लापरवाही, क्योंकि सी सेट ना हुआ तो एक साल की मेहनत पानी में तो जाएगी जाएगी, वो फ्रस्ट्रेशन आएगी वो अलग है, बिकॉज आपके साथ का बच्चा थोड़ी सी मेहनत करके हमारे साथ जुड़ गया, थोड़ी सी एक्स्ट्रा मेहनत करके वो सीट ले जाएगा आपकी, और वो बैठा होगा या बैठे होगा इसकी कुर्सी पे, आप फिर वही लेक्चर हॉल में या तो लेक्चर लगाओगे या उसी लाइब्रेरी या घर की सीट पे बैठ के अगले साल की तैयारी कर रहे होंगे। वो एक साल सीनियर हो चुका आपका और अगले साल का तो पता ही नहीं है। क्लियर? तो भैया जो आज है अभी है उसी को संभालिए, अगली बार का मत सोचिए प्लीज। चलिए, if x is greater than और इक्वल टू 25, यानी x क्या है 25 and y is less than और इक्वल टू 40, ठीक है, then which of the following is always correct? X is greater than y, ठीक है, y minus x is greater than 15, y minus x is less than or equal to 15, uh, x plus y greater than is equal to 6। क्या कहोगे इसको आप, कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को, ट्राई करें। देखो इनका डिफरेंस बेसिकली अगर मैं x को 25 मानूं और y को मानूं मैं कितना 40, क्योंकि equal to greater than equal to less than, तो मैक्सिमम लिमिट लेके चलूंगा। तो इस केस में मैं क्या कह सकता हूं, अब सोचिए जरा, क्योंकि अगर हम इसकी मैक्सिमम लिमिट भी लें तो मैक्सिमम डिफरेंस कितना है इनके बीच का, पंद्रह, और एक्स और वाई दोनों वेरी कर सकते हैं greater than less than condition में, तो या तो इक्वल टू फिफ्टीन होगा या इससे कम होगा, इससे ज़्यादा कभी नहीं हो सकता इन दोनों का डिफरेंस। एक बार ध्यान रखिएगा please, what I am trying to say just understand कि एक्स की मैक्सिमम वैल्यू क्या है, कि एक्स पच्चीस से कम तो हो ही नहीं सकता, ये तो पच्चीस हो सकता है, वाई क्या हो सकता है भाई, चालीस हो सकता है, तो बीच का डिफरेंस पंद्रह से ज़्यादा तो हो ही नहीं सकता, क्लियर, कम ही होगा इससे, ठीक है जी। चलिए जी, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये हमारी क्लास का आज का, एजेस का। Ina was born four year after her parents marriage, मतलब अपने माता पिता की शादी के चार साल बाद इना का जन्म हुआ। Her mother is three year younger than father. यदि मैं माता जी की बात करूं, अगर पिताजी एक्स के हैं तो माता जी कितने के हैं, यंगर यानी छोटी हैं, यानी एक्स माइनस तीन, ठीक है। And twenty five year older than Anna, तो एना कितने की हुई, देखिए माता जी कितने की, एक्स माइनस तीन, और इनसे भी चौबीस साल छोटी है ना, तो एना कितने होंगे, एक्स माइनस तीन माइनस चौबीस। Anna who is thirteen year old, यानी मैं कह सकता हूँ कि x minus twenty seven is equal to thirteen, x कितना हो गया thirteen plus twenty seven is equal to कितना फोर्टी, यानी पिताजी कितने साल के भाई, चालीस साल के, माताजी कितने के हैं, सैंतीस साल के। अब क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, at what age did Anna's father get married. अब देखो एना कितने की है भाई, अगर मैं एना की बात करूं आज, एना कितने की है, एक्स माइनस ट्वेंटी सेवन यानी चालीस माइनस सत्ताईस, यानी एना है तेरह वर्षीय। और एना कब पैदा हुई, माता पिता की विवाह या शादी के चार साल के बाद, यानी माइनस ऑफ सेवनटीन, क्योंकि इसमें चार ऐड कर दोगे तो एक्चुअली में डिफरेंस आ जाएगा, तो कितना गया option number B twenty three year is the right answer. Clear, please like share and subscribe the channel students. अभी तक बोला नहीं बट अभी बोल रहा हूँ मैं, ध्यान रखिएगा। चलिए, Rakesh had money to buy eight mobile handset of a specific company, but the retailer offered very good discount on that particular handset. Rakesh could buy 10 mobile handset with the amount he had. What the discount the retailer offered? देखो मेरी बात सुनो, मैंने माना एक हैंडसेट ना दस रुपए का भाई, तो एट हैंडसेट के लिए कितने देने पड़ेंगे, Eighty rupees. Simple सी बात। क्वेश्चन कह रहा है कि कितना डिस्काउंट मिलेगी आठ की जगह मैं दस खरीद सकता अच्छा सिंपल सी एक बात हो, अगर मैं दस हैंडसेट खरीदने जाता तो मुझे सौ रुपये देने पड़ते हैं। सिंपल क्वेश्चन है, बिल्कुल कुछ नहीं अलग इसमें, सिर्फ आपकी अप्रोच, आपकी सोच अलग है इस क्वेश्चन में, और कोई कुछ इस क्वेश्चन को अलग नहीं बनाता। इसका मतलब सौ रुपए की चीज मुझे अब कितने में मिल रही है भाई? अस्सी में। तो कितना हुआ? बीस परसेंट का डिस्काउंट कितना मिल रहा है? सौ पे गुना आंसर कितना आ गया? Option number B twenty percent is the right answer. कुछ भी नहीं करना था, पेन तक नहीं चलाना था इस क्वेश्चन में, तो सोचते उसी समय क्वेश्चन हल हो जाता आपका। चलिए भाई, ये एवरेज का थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है, बट हम इसे एवरेज से शॉर्टकट से करेंगे। Clear? The average marks of hundred student are given to be forty. It was found later that marks of one student were 53, which were misread as 83. The correct mean marks <coughs> are. देखो एवरेज क्या होता है? एवरेज वो नंबर होता है जो हर किसी के पास है। सपोज करो मैंने बोला कि आप मेरे प्यारे बच्चे हो, आप मेरे स्टूडेंट हो, आप मेरी क्लास की एवरेज चालीस मार्क्स पर स्टूडेंट है, मतलब हर बच्चा चालीस मार्क्स ले रहा है एग्जैक्टली। किसी के सैंतीस भी होंगे, किसी के पचास भी होंगे, है ना। फिफ्टी फिफ्टी की बात करूँगा, फिफ्टी में से फोर्टी है, किसी के फोर्टी नाइन भी होंगे, बट ऑन एन एवरेज की बात करें तो हर बच्चे के पर्टिकुलरली नहीं बता सकता, हम हज़ार बच्चा भी तो हो सकता है क्लास में, ठीक है। देखो इसका मतलब मेरे पास फिफ्टी थ्री मार्क्स जुड़ने चाहिए थे, जुड़े कितने? एट्टी थ्री, यानी मैंने तीस मार्क्स ज़्यादा लिए, तीस मार्क्स ज़्यादा है मेरे पास। और इन तीस मार्क्स को मुझे क्या करना है, मुझे डिवाइड करना सौ बंदों में। तो पर बंदे से मैं कितना मार्क्स ले लूंगा वापस, क्योंकि मैंने क्या किया, मैंने पूरे सौ बच्चों क्लास को तीस नंबर ज्यादा दिए हुए हैं, मुझे अब वो तीस नंबर वापस लेने कितनों से, सौ बंदों से। तो एक बंदे से कितने मार्क्स लूंगा, पॉइंट थ्री। तो आंसर कितना आ गया, फोर्टी एवरेज थी, जीरो पॉइंट थ्री वापस लेना, answer is thirty nine point seven, option number B is the right. Clear? तो it was very fantastic question, बहुत अच्छा क्वेश्चन था। क्लियर? चलिए जी, अब ऐसा क्वेश्चन करोगे तो मजा भी आएगा। देखो, in a group of fifteen people, seven can read French, eight can read English, while three of them can read neither of two languages. The number of people who can read exactly one language is, और वन लैंग्वेज newspaper is. Basically ये है वेन डायग्राम का क्वेश्चन, ठीक है। देखो अपने पास एक फॉर्मूला होता है भाई, N of A union B N of A plus N of B minus N of A intersection B. ये होता है मेरा कॉमन पार्ट, ये होता है मेरा कंप्लीट पार्ट। इसका मतलब क्या है, ध्यान से देखो, अगर मेरे पास टोटल पंद्रह हैं और पंद्रह में से तीन कोई भी न्यूज़पेपर नहीं पढ़ रहे, तो मेरे पास जो कंप्लीट है ना ये कितना आ गया बारह, क्योंकि मुझे बारह में से डिसाइड ही करना पड़ेगा, तीन तो कोई न्यूज़पेपर पढ़ ही नहीं रहे, खत्म कर दो उसको। अब देखो मैं कहता हूँ भाई फ्रेंच, फ्रेंच वाले कितने हैं, सात, एट रीड इंग्लिश, इंग्लिश वाले कितने, आठ। यानी अगर ए की जगह मैं एफ डालूं और बी की जगह मैं ई डालूं तो क्या होएगा, ट्वेल्व इज इक्वल टू, क्या मेरे पास ये है, क्या मेरे पास ये है, क्या मेरे पास ये है, ध्यान से देखो क्या क्या चीजें अवेलेबल है, मुझे उसको लेके चलना है। क्लियर, मुझे उस पार्ट को लेके चलना है जो जो चीजें मेरे पास अभी अवेलेबल है। क्या क्या चीजें अवेलेबल है पहले तो ये देखना पड़ेगा, उसके बाद ही आंसर आएगा। क्लियर, ठीक है। क्वेश्चन क्या कह रहे हैं, सेवन कैन रीड फ्रेंच, यानी ये कितना हो गया भाई सेवन, ये कितना हो गया मेरे पास eight, minus of N A intersection B, तो N of intersection A B नहीं, अब लिखो फ्रेंच और इंग्लिश। मतलब ये वाला पार्ट है, ये वाला पार्ट अगर मैं बोलूँ ये इंटरसेक्शन पार्ट है, ठीक है। फ्रेंच इंटरसेक्शन पंद्रह माइनस बारह यानी कितना, तो ये कितना हो गया भाई तीन हो गया। अगर ये पूरा मेरे पास सात है, तीन होगा तो ये कितना हो गया चार, पूरा आठ है, तीन गया कितना हो गया पांच, तो पांच और चार कितना हो गया मेरे पास ऑप्शन नंबर भी nine. Clear, very easy question. चलिए प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब। चलिए भाई बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन बड़े दिमाग खराब करते हैं नंबर सिस्टम के, और इनको मुश्किल माना जाता है, जो कि बहुत असंभव सा दिखने वाला प्रश्न लग रहा है, है ना, कि कितने पेजेस होंगे। A printer numbers the pages of a book starting with one and uh, uses three zero eight nine digits in all. How many pages does the book have? देखो सबसे पहली बात, अगर मैं बात करूं वन टू नाइन, मेरे पास नाइन डिजिट्स हो गए। डिजिट्स दिए कितने, थ्री जीरो एट नाइन। मुझे पहले three zero eight nine digits के ऊपर जाना है, और यहाँ पे कितने पेजेस हैं, साथ साथ लिख रहा हूं ताकि आपको समझ आए। अगर मैं 10 से गया 99 पे, यानी हर पेज पे दो डिजिट्स हैं और ये 90 है, तो ये कितना हो गया 180, यानी 180 पेजेस के लिए मुझे, सॉरी 90 पेजेस के लिए 180 पेजेस लगेंगे। अब अगर मैं गया 100 टू ट्रिपल नाइन के लिए, यानी ये कौन सा है जहाँ पे थ्री डिजिट्स पेज है, यानी यहाँ पे कितने नंबर ऑफ पेजेस हैं आपके पास, क्या 900 पेजेस हैं, इजंट इट? यस। तो अगर 900 हर पेज पे तीन है, ये 900 है, तो कितना बचा, क्या 2700 बचा? भैया ऐड कर दीजिए नाइन जीरो और eight, not zero eight, eight two eight eight nine हो गया है ना, सत्ताईस सौ, अट्ठाईस सौ अस्सी और अट्ठाईस सौ नवासी। क्लियर। अब टोटल नंबर ऑफ पेजेस कितने हैं, थ्री जीरो एट नाइन। कितने पेज बचे मेरे पास, क्या मेरे पास टू हंड्रेड पेजेस बचे पूरे पूरे? और इसके बाद ट्रिपल नाइन के बाद हर पेज के ऊपर कितने डिजिट्स लिखे होंगे, थाउजेंड में चार मिनिमम, या एग्जैक्टली आपको चार लिखे होंगे। तो दो सौ पेजेस के लिए कितने चाहिए होंगे, तो दो सौ डिजिट्स के लिए कितने चाहिए होंगे, पचास पेजेस। ये कितना हो गया, नौ सौ, नौ सौ नब्बे, निन्यानवे, एक हज़ार, one zero four nine. Option number C is the right answer. बड़ा डिटेल में बताया और बड़ा ठहराव करके बताया प्रश्न, ताकि एग्जैक्टली आपको समझ आए और दिमाग में बैठे क्वेश्चन, क्योंकि इस तरह का क्वेश्चन दोबारा भी एग्जाम में बनने की पॉसिबिलिटी है। मैं अभी भी कह रहा हूँ, अगर प्रीवियस ईयर आप अच्छे से कर लोगे ना मेरे साथ, काफी कुछ समझ आ जाएगा। बाकी कोर्स ज्वाइन करोगे तो और भी बढ़िया भैया, कि नया अगर कोई क्वेश्चन आएगा तो वहाँ पे वो भी अपडेट करेंगे हम। क्लियर। तो please like share and subscribe the channel. और फुल कोर्स का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, चाहे उसका हो, चाहे व्हाट्सएप के रूप का हो, चाहे micro courses का। micro courses के हैं बट उसके पहले एक क्वेश्चन और है मेरे पास, ठीक है। देखो, if the numerator and denominator of a proper fraction, proper fraction क्या होती है समझो पहले, are increased by the same positive quantity which is greater than zero, the resultant fraction is. देखो प्रॉपर फ्रैक्शन कौन सा होता है, देखो एक फ्रैक्शन ये भी है मेरे पास चार बटे तीन, एक फ्रैक्शन तीन बटे चार। प्रॉपर फ्रैक्शन ये होगी। प्रॉपर फ्रैक्शन में कभी भी ना अगर पी अपॉन क्यू फॉर्म है ना तो पी क्यू से बड़ा नहीं हो सकता, पी हमेशा छोटा होगा क्यू से, ये बात ध्यान रखो। क्लियर। तो प्रॉपर फ्रैक्शन में क्या होगा, जैसे तीन बटे चार को ही ले लो, तीन बटे चार है, इसमें दो दो जोड़ दो, ये कितना हो गया? छः बटे सात। डेफिनेटली वो तीन बटे चार से बड़ा है, तो क्या होगा? Always greater than the original fraction, option number B. आप बंद करके आंसर लगा दीजिए, बिल्कुल सही आएगा आंसर। क्लियर? तो प्रॉपर फ्रैक्शन का पता चला, मैं नई चीज। अब मैं करता हूँ बात abhipedia micro courses. क्या होता है बेटा माइक्रो कोर्स? <coughs> माइक्रो कोर्स एक ऐसा इनिशिएट है, एक ऐसा प्रोडक्ट है, आप कहोगे ऐसा एक अलग सी चीज है नई, <coughs> जिसमें क्या होता है आपको पूरा नहीं खरीदना कोर्स। जैसे कोई बच्चा कोई पर्टिकुलर टॉपिक करना चाहता है, जैसे आप नंबर सिस्टम करना चाहें, एलसीएम एचसीएफ, इंग्लिश का कोई टॉपिक करना चाहे, रीजनिंग का कोई टॉपिक करना चाहें, तो आप वो भी अकेले परचेज कर सकते हैं। जैसे इसका लिंक बेटा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा आपको, मैं बता देता हूँ आपको। <coughs> चलिए, choose exam civil services CSAT, clear. देखिए व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक आपको दिया गया है, ठीक है। ये सारे सब्सक्रिप्शन है, वीडियो कोर्सेज है, टेस्ट कोर्सेज, और यहाँ पे भी पॉपअप आएगा, यहाँ से भी आप व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। क्या क्या मेरे माइक्रोवर्ड्स। अब आपको सबसे पहले करना क्या है, दस डेज का मोबाइल नंबर डालिए, मेरे साथ जुड़िए, टीम आपको खुद गाइड करेगी क्या करना क्या नहीं करना। अरे भैया कर लेंगे कर लेंगे बच्चे कर लेंगे, चिंता मत करो, ठीक है। जैसे math and mental ability, logical ability, sorry logical reasoning and analytic ability, आपका इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन। और आपके लिए एक नई चीज़ बताऊंगा, इसमें क्या है नई चीज़ बताऊंगा आज। जैसे थ्री फोर थ्री सिक्स है पूरा इसका प्राइस, बट अगर आप नंबर सिस्टम करना चाहें तो सिर्फ थ्री ट्वेंटी फोर रुपीज़ का है, जिसके अंदर दस लेक्चर्स हैं, नौ वेब नोट्स और four twenty one multiple choice question मिलेंगे। क्लियर? नेक्स्ट है जैसे सिंप्लीफिकेशन पंद्रह पॉइंट तेईस परसेंट, बट इसकी थोड़ी वेटेज बढ़ चुकी है नंबर सिस्टम की पिछले साल से, तो ये पच्चीस के राउंड आ रहा है, बीस के राउंड क्वेश्चन आए थे। क्लियर? नेक्स्ट अगर हम बात करूँ परसेंटेज की, एट पॉइंट फाइव नाइन है। परमुटेशन कॉम्बिनेशन की क्या है, eight point five nine. Time and distance हो गया आपका four point six nine, average हो गया आपका four point three, number series हो गया आपका थ्री पॉइंट नाइन। तो ये सब चीज़ें बहुत तसल्ली से करवाई हुई इसमें, बहुत तसल्ली से। दूसरी चीज़ क्या है, जैसे पाइप एंड सिस्टम है, एटी टू एक लेक्चर है, क्लियर। दो वेब नोट्स है, दो सौ सत्ताईस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन और छह मिनट का ट्रायल दिया हुआ। वेब नोट्स क्या है, वेब नोट्स चैप्टर का वो पार्ट होता है जिसके अंदर आप थ्योरी करते हैं, जिसके अंदर कोई फॉर्मूला हो सकता है। ये दो सौ सत्ताईस क्वेश्चन जो हैं इसके अंदर प्रीवियस ईयर भी क्वेश्चन है कुछ, और आपके पास इनको एज अ टेस्ट भी दे सकते हो। जब आप जुड़ोगे तो सारी चीजें अपने आप अपडेट हो जाएंगी। जैसे मैं बात करूं नेक्स्ट, जैसे बात करें लॉजिकल रीजनिंग एंड एनालिटिक एबिलिटी, इस पूरा टू सिक्स फोर सिक्स का है। जैसे पजल टेस्ट हो गया, ranking and order, ranking and order का कौन सा पार्ट है भैया, कौन सा क्वेश्चन, मतलब कौन सा साल है जब जब यहाँ से क्वेश्चन नहीं आए हुए। नेक्स्ट स्टेटमेंट कंक्लूजन सब दिया हुआ है। उसके बाद आता अपने पास इंग्लिश।
आपको पता है कॉम्प्रिहेंशन तो भैया सौ परसेंट आता है, ठीक है। चार सौ तेरह रुपये का पूरा बंडल है, कोई भी आप खरीद सकते हैं कॉम्प्रिहेंशन या वर्ड बिल्डिंग। छः महीने का ट्रायल लेके देखो, इट्स फ्री ऑफ कॉस्ट। अब सरप्राइज क्या आपके लिए, ये वाला बैच है भैया जो मिलने वाला, जहाँ चल रहे हैं क्लासेस स्टार्ट ही हो, ज़्यादा टाइम नहीं हो। ये वो स्टूडेंट्स हैं जो सिलेक्ट हुए हैं। क्यों दिखा रहा हूँ, ताकि आप लोगों को पता चले कि क्या विद रैंक लिखा हुआ, विद नाम लिखा हुआ बच्चे के स्टूडेंट की फोटो है जो आज के टाइम में आईएएस बन चुका है। ये भी एक दिन आप ही की तरह थे, बट इन्होंने क्वालिटी को पहचाना और हमारे साथ जुड़े। उसके बाद हुआ क्या, उसके बाद टेस्टिमोनियल्स, ये बच्चों के खुद के वर्डिंग्स हैं जो सिलेक्ट हुए हैं, तो इनको पढ़िए, बहुत कुछ पता चलेगा हमारे बारे में। मैं नहीं बोलूँगा वी आर बेस्ट, बट इनके ये टेस्टिमोनियल्स बताएंगे कि वाई वी आर बेस्ट. मैं नहीं बोल रहा I am the best और वी आर द बेस्ट और abhimanu I is the best, but इनके ये लाइनें बताएंगे आपको क्वालिटी क्या है, why we are best. Clear? तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फुल कोर्स, माइक्रो कोर्स और व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thank you.